स्वस्त असे स्वास्ते रक्षनम, आतुर असे विकार प्रश्मनम दोस्तो आईरुवेद का मूल सिधान यही कहता है कि स्वस्त वेक्ति के स्वास्ते की रक्षा करनी चाहिए और आतुर यानि की रोगी के रोग का ट्रीटमेंट करना चाहिए आज इस एपिसोड में हम स्वास्ते रक्षन की ही बात करेंगे जिसमें हम आपको बताएंगे कि यह जो सीजन चल रहा है यानि कि जो विंटर सीजन है इसमें डाइट प्लाइन क्या होना चाहिए कौन से दोश इस सीजन में प्रकुपित होते हैं और उनको ठीक करने के क्या-क्या उपाए है दोस्तों पूरा डाइट प्लाइन जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस स्वास्ते के रिलेटिड हम आपको दिखाते रहें विंटर सीजन एक बहुत ही हेल्दी सीजन माना गया है क्योंकि इस सीजन में हमारी जो पाचक अगनी होती है यानि कि जो डाइजस्टिफ फायर है जिसे हम जटरागनी में कहते हैं वो प्रदीप होती है मतलब वो हैवी से हैवी चीजों को भी ओइली चीजों को भी असानी से पचा जाती है इसलिए इस सीजन में हमारे पास खाने के लिए आप्शन्स भी जादा होते हैं ताकि हम अपनी बॉडी के जो धातू होते हैं यानि कि जो टिशूस और मसल्स होते हैं उनको एक अच्छा nutrition प्रोवाइड कर सकें और दूसरा पॉइंट ये है कि क्योंकि हमारे जो बॉडी के शरीर के छिद्र होते हैं जो छोट-छोटे पोर्स होते हैं वो इस सीजन में सर्दी के सीजन में सिकड़े होते हैं जिसके कारण हमारी बॉडी की जो हीट है उश्मा है वो बाहर नहीं निकल पाती वो अंदर ही रहती है तो अगनी जो है वो जादा रहती है जो पाचक अगनी है इसलिए हमें एक इंधन के रूप में आहार ज़रूर चाहिए होता है मतलब कि हमारा खाना इस सीजन में बहुत ज़रूरी होता है अगर हम प्रॉपर डाइट नहीं लेंगे तो हमारी जो अगनी है वो हमारी धादूओं को खाने लगती है मतलब कि हमारे शरीर को अंदर से ही कमजोर बनाने लगती है गुण में गुरू और स्निक्ध हो यानि कि जो food items heavy होती है और oily होती है और मदुरमन लवन टेस्ट वाली होती है मतलब जिसका टेस्ट मीठा हो और थोड़ा salty हो या फिर जो sour यानि कि खटे टेस्ट वाली चीज़े इस सीजन में खाने से हमें benefit मिलता है जो गुरू चीज़े होती है जैसे कि उड़त की दाल के बने लड़ू या फिर इसके अलावा खीर या गाजर का हलवा गुड चिक्की ड्राइ फ्रूट्स ये पचाने में heavy होते हैं लेकिन winter seasons में ये खाये जाते हैं और खाने भी चाहिए ताकि हमारे body को nutrition मिले और हमें easily digestible हो चाहिए लेकिन ayurved ये कहता है कि हमें सबसे पहले मीठा खाना चाहिए उसके बाद हमें खाने की शुरुआत करने चाहिए इसमें ये logic है कि अगर हम खाने के अंत में मीठा खाएंगे तो उससे हमारा कफ दूश बहुत बढ़ जाएगा जो कि इस season में हमें और हमारी body के लि मक्की की रोटी खानी चाहिए और जहां तक हम ये कहते हैं कि चावल जो है पुराना चावल अच्छा होता है लेकिन दोस्तों ये season इतना अच्छा है खान पान के लिए कि आप नया यानिकी ताजा चावल भी ले सकते हैं दालों में उरत की दाल बहुत ही nutritious मानी गई है वो इसको खाने का सही तरीका ये है कि आप इन सब्जियों को पहले boil कर ले फिर उसके बाद निचोर ले और उसके बाद फिर देसी घी में भून कर आप ले सकते हैं गाजर का जो juice है वो भी ले सकते हैं कैरट की जो सब्जी है तो सब्जी के रूप में ले सकते हैं गाजर का juice लबा ले सकते हैं इस तरह से हम क्यारेट को भी कई तरीकों से कंजियूम कर सकते हैं और इसके बात जो मैं आपको बताऊंगी आमले की बात आमले सर्दियों में भरपूर मात्रा में मिलता है और आमले को आइरुवेद में वैस्थापन माना गया है मतलब कि जो हमें लंबी उम्र देता है, बालों के लिए अच्छा होता है, आइस के लिए अच्छा होता है, ओवराल हमारी बाड़ी के लिए आमले बहुत ही अच्छा माना गया है इसलिए इस सीजन में आप आमले को जूस के रूप में ले सकते हैं या फिर आमले का अचार टाल के ले सकते हैं और इसके अलावा और भी फूर जैसे कि अमरूद है पपीता है सिट्रस फूर्ट्स कीनू है औरेंज है आपके पस fruits के भी बहुत सारे options आ जाते हैं सर्दियों में दोस्तों आपको दो बातों का जरूर ध्यान रखना है कि एक तो आपको अलप अहार मतलब कि कम होजन नहीं लेना है क्योंकि मैंने पहले ही बताया है कि अगनी इस season में प्रदीप्त होती है तो आप अगर कम होजन लेंगे तो वो आपको बॉड़ी को हाम पहुंचाने लग जाएगे इसलिए आपको भूके नहीं रहना है प्रॉपर डाइट लेनी है क्योंकि सर्दियों में राते लंबी होती है तो इसलिए सुबह उठकर भूख लगाती है तो उस समय आपको अच्छी डाइट लेनी है और सत्तू नहीं खाना है आपको और इसके लावा ध्यान रखने के लिए जो बाते हैं कि आपको सुबह की धूप जरूर लेनी है जिसमें वाइटमिन डी होता है और आपको उशन जल लेना है क्योंकि पूरे सर्दियों में आपको गरम पानी पीना है जो कि आपके लिए बहुत ही फायदिमन्द है क्योंकि आप डाइट ऐसी ले रहे हैं जो कि ओईली है और हेवी डू डाइजस्ट है हमारी जो जटरागनी होती है वो उस डाइट को पचा तो लेती है लेकिन उस डाइट में जो ओईल यानि कि फैट होता है उसको पचाने के लिए हमें ऊशन जल पीने के आवशकता है और कफ का यानि कि कफ दोश को भी बैलन्स में रखने के लिए हमें ऊशन जल पीना चाहिए इसके अलावा अभ्यांग की बात की गई है winter season में अभ्यांग करना यानि की massage करना बहुती ज़ादा beneficial होता है अभ्यांग के लिए हम तिल का तेल या फिर हम सर्सों का तेल प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों सर्दियों के season में व्याम करना बहुती ज़रूरी है व्याम एंड योगा आप कर सकते हैं क्योंकि जो खाया है अब उसको पचाना भी है और अपनी बॉड़ी को स्वस्त भी रखना है इसलिए आप exercise and yoga दोनों करिए डाइरी products लेने चाहिए और सबसे important बात है कि आप दही ले सकते हैं क्योंकि दही में एक sour taste होता है जो कि वात के लिए बहुत ही अच्छा है और दही की तैसीर भी गरम होती है snigd होता है, guru होता है, easily digest हो जाता है और जो diabetes होते हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छा माना गया है इसमें अगर आपको problem दही लेने में आ रही है अगर कफ की problem आ रही है तो आप उसमें मिश्री mix कर सकते हैं या फिर शहद याने की honey भी mix करके खा सकते हैं ताकि आपको throat के related दही खा के कोई problem ना आए तो ये था दोस्तो आयरुवेद का अहार शास्त्र जिसका वर्णन आचारे चरक और आचारे वागबट ने बहुत ही अच्छे रूप से किया है I hope आपको ये वीडियो useful लगा हो और जो भी इस वीडियो में सर्दियों का खानपन बताया गया है do's and don'ts बताये गए है आप प्लीज उसको फॉलो करिए ताकि आपके स्वास्ते बना रहे और आपको कोई रोग न हो thank you for watching and please subscribe our channel do support us thank you so much